Welcome to iqplusacademy। आज की इस वीडियो में हम लोग Practice Set 8 को लगाएंगे दोस्तों, जो कि bihar sachiwalay sahayak के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए दोस्तों अपने पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। आज का अपना पहला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण का उदाहरण है। सौर ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण का उदाहरण क्या है दोस्तों? तो वो है प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस। सन से लाइट आती है और उससे क्या होता है, पौधे में आपका एक वहाँ से उसको लेकर फिर क्या करता है, क्लोरोफिल के सहायता से फिर वहाँ पे वो अपना फूड बनाता है ना। तो ये इसका रासायनिक परिवर्तन होता है ना, क्योंकि वो अंदर जो पौधे के अंदर जो अभिक्रिया हो रही होती है वो रासायनिक अभिक्रिया हो रही होती है ना, तो यही इसका रीजन होगा दोस्तों। और आपको पता ही है कि सूर्य जो है इसका एक बड़ा स्रोत है। चलिए, सौर ऊर्जा उत्सर्जित एवं त्वचा के कैंसर हेतु उत्तरदायी विकिरण निम्न में से कौन सा होता है? तो दोस्तों सौर जरा मतलब सन के द्वारा जो उत्सर्जित और त्वचा के कैंसर के लिए उत्तरदायी होती है वो होती है आपका अल्ट्रावायलेट किरणें, है ना। अल्ट्रावायलेट रे जो होती है वो हमारे स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है और सन से वो आती हैं और उसको प्रोटेक्ट कौन करता है, हम हमारे हमको जो प्रोटेक्ट कौन करता है उस रेज से, उस किरणों से, तो वो करता है दोस्तों पृथ्वी के एक लेयर पे है, वो है आपका ओजोन लेयर, है ना, आपको पता ही होगा। और इसकी जो आ, जो लेयर ये होता है वो होता है स्ट्रेटोस्फीयर में, आपको पता होगा ये चीज़ें, जो उसका टॉप ऑफ द लेयर होता है वहीं पे होता है ना। चलिए, अगर पराबैंगनी किरणों के तरंगदैर्ध्य की बात की जाए, तरंगदैर्ध्य परिसर की बात की जाए, तो ये आपके होते हैं ten to the power sorry ten to the power minus eight से ten to the power minus seven metre तक का, है ना, याद रखिएगा, इसका रेंज हो गया ये पराबैंगनी किरणों की। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, भारत में नैनो मिशन की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों भारत में नैनो मिशन की शुरुआत 2007 में की गई थी दोस्तों, है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। और इसके उद्देश्य क्या-क्या थे दोस्तों वो भी मैं डिस्कस करना चाहूँगा, जैसे बुनियादी अनुसंधान को बढ़ावा देना, बुनियादी ढांचे का विकास, मानव संसाधनों का विकास करना, नैनो अनुप्रयोगों एवं प्रौद्योगिकी विकास को बढ़ावा देना, ये चार इसके उद्देश्य रहे हैं दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। चलिए, समुद्र या महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? अगर समुद्र के अंदर बहुत सालों पहले टाइटेनिक जैसे डूबी थी तो उसका पता लगाया गया, उसके मलबे का पता लगाया गया, वो कैसे पता लगाया गया, किस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके पता लगाया गया? तो सोनार दोस्तों, याद रखिएगा, एस ओ एन ए आर। कभी-कभी इसके फुल फॉर्म भी पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखिएगा साउंड, मैं यहाँ लिख देता हूँ साउंड नेविगेशन, है ना, navigation and ranging, sound navigation and ranging, है ना, याद रखिएगा दोस्तों, इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि इसके फुल फॉर्म भी पूछ ले जाते हैं। इसी की मदद से जो भी बहुत टाइम तक रहते हैं समुद्र के अंदर तो उनको ऐसे पता लगाया जाता है एक्चुअली में, है ना। इसके माध्यम से एक्चुअली होता क्या है, ये काम कैसे करता है, तो जो भी इसके पराश्रव्य तरंगे होती है ना वो समुद्र के अंदर भेजी जाती है और फिर वहाँ से परिवर्तित होकर जब लौटती है ना तरंगे, तो उसी को ये एक, इसमें क्या होता है एक्चुअली, ये काम करता है, एक ट्रांसमीटर होता है और एक रिसीवर होता है। ट्रांसमिट करेगा पराश्रव्य तरंगे को और फिर उसी को ये रिसीव कर लेगा। तो उसमें जो टाइम डिले होता है ना कि यहाँ से यहाँ तक गया और फिर यहाँ आया, तो जो टाइम डिले होगा ना, टाइम जो लगेगा ना, उसी से वो कैलकुलेट करके पता लगा लेगा कि हाँ कि ये कितना डिस्टेंस पे है एक्चुअली में। समझ रहे हो आप? बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, कर लेना है ना। चलो, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं? तो दोस्तों ये परावर्तन के कारण करती है ना, याद रखिएगा, परावर्तित के कारण करती है ना। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला देखते हैं, जब प्रकाश के प्राथमिक तरंगे लाल, हरा और नीला को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणाम रंग क्या होता है? दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है कि एक ऐसा कलर होता है ना जो सभी का लगभग मेल होता है, है ना, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? उसको श्वेत रंग बोलते हैं, मतलब सफ़ेद, है ना। तो ये हो गया ऑप्शन सी। आपको पता ही है गर्मी के सीजन में हम लोग क्या करते हैं, सफ़ेद कलर का कोई भी मतलब वस्त्र पहनना प्रीफर करते हैं, सफ़ेद कलर को प्रीफर करते हैं। क्यों? क्योंकि वो जितनी भी किरणें आ रही होती है ना सन से, लाइट जो आ रही हो, जितनी भी कलर की हो, हो आ रही होती है, वो सबको क्या करता है, अपने तरफ से रिफ्लेक्ट कर देता है ना, खुद के पास कोई ऑब्जर्व नहीं करता है। लेकिन वही हम, अगर हम लोग ब्लैक कलर की बात कर लेते हैं, सबको ऑब्जर्व कर लेता है, जिसकी वजह से हीट होता है बहुत ज़्यादा इसमें, है ना। ये हीट को ऑब्जर्व कर लेता है सारे कलर को, लेकिन सफ़ेद क्या करता है, रिफ्लेक्ट कर देता है। ये सफ़ेद कलर है तो यहाँ से प्रकाश आएगी, फिर यहाँ से रिटर्न हो जाएगी, है ना। तो यही चीज़ें हैं। चलिए, प्राकृतिक में कौन से बल का अस्तित्व प्रत्येक स्थान पर है? कौन से बल का अस्तित्व है दोस्तों? तो ये है गुरुत्वाकर्षण बल। आपको पता ही है, कहीं भी आप ऊपर के साइड एक सिक्का फेंकोगे ऑब्वियसली वो नीचे ही आनी है, है ना। तो ये गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही ऐसा हो पाता है, संभव हो पाता है ना, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। एक व्यक्ति झूले में बैठकर झूला झूल रहा है, यदि व्यक्ति एकाएक खड़ा हो जाए तो आवर्त क्या होगा? जो उसका आवर्त काल है वो क्या होगा, फ्रिक्वेंसी क्या होगी? तो सडनली अगर आप किसी झूले में बैठ के झूल रहे हो, है ना, ऐसे झूल रहे हो, यहाँ पे कोई बैठा हुआ है अपना दोस्त, सडनली यहाँ से खड़ा हो जाए तो ऐसा क्या मतलब इसमें हो जाएगा, जो ये जा रहा है इधर के साइड फिर उधर से रिटर्न इधर के साइड आ रहा है, तो इसका जो ये आवर्त काल है ना यही है, उधर जाना फिर इधर आना, इधर जाना फिर इधर आना, उधर जाना फिर इधर आना, ऐसे होता है ना। तो हम लोग को मजा आता है कि हम लोग झूल रहे हैं झूला। तो ये एक्चुअली जब जैसे ही वो खड़ा हो जाएगा ना, तो देखो ये एक्चुअली डिपेंड करता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे, centre of mass, centre of gravity पे डिपेंड करता है, है ना। अगर वही ये ऊपर चला जाएगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऊपर चला जाएगा, मतलब नीचे से जो अर्थ का जो सरफेस है यहाँ से इसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, गुरुत्वाकर्षण बल है, वो क्या होगा, थोड़ा बढ़ जाएगा ना, उसका लेंथ बढ़ जाएगा ना, जिसकी वजह से क्या होगा, इसका आवर्तकाल जो है वो थोड़ा कम हो जाता है, घट जाता है ना। अगर सेम सिचुएशन में क्या हो कि यहाँ पे एक और आदमी बैठ जाए, ये खड़ा हो गया और एक और आदमी बैठ जाए, तब जाके क्या होगा, वो बैलेंस रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है, यहाँ पे एक फिक्स आ रहा है, इसी वजह से। लेकिन ऐसा सिचुएशन नहीं है, वहाँ केवल एक पर्सन है, इस वजह से क्या होगा, ये उसका जो टाइम पीरियड है, मतलब कि जो आवर्त काल है वो क्या होगा, घट जाएगा दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। चलिए, किस वर्ग के पौधे में पानी और अन्य पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं? जाइलम और फ्लोएम कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? तो ये आपके टेरिडोफाइटा में पाया जाता है ना, टेरिडोफाइटा में पाया जाता है। एक्चुअली टेरिडोफाइटा वर्ग के पौधे का जो शरीर होता है ना, जड़, शरीर, जड़, तना और पत्तियों में विभाजित होता है। एक्चुअली ये तीन पार्ट में बटा हुआ होता है ना, और इसमें पानी और अन्य पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक, जिसको हम लोग जाइलम और फ्लोएम कहते हैं, वही पाए जाते हैं। अब इसमें बताओ जाइलम क्या करता है, जल और मिनरल्स को रूट के माध्यम से ऊपर ले जाता है ना, पूरे पौधे में करता है स्टीम के मदद से, है ना, लीव्स में सबको चाहिए होगा। फ्लोएम क्या करता है दोस्तों, तो फूड बनाने के काम करता है ना, फूड बनाने का काम करता है। तो आप समझ गए होंगे, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, टेरिडोफाइटा, है ना। चलिए याद रखिएगा। कौन सी स्तनपायी जंतु है जो शिशुओं को जन्म ना देकर अंडे देती है? देखते हैं दोस्तों कौन कौन सी है। इकिरना, प्लेटिपस, कंगारू। कंगारू तो एक्चुअली बच्चा ही देता है, ए एंड बी दोनों। तो ये इसका राइट आंसर दोस्तों दोनों हो जाएगा, है ना। ये दोनों जो है वो अंडे देते हैं एक्चुअली में, स्तनपायी जंतु है। कि अगर मैं बात करूं तो देखिए स्तनपायी जंतुओं की हृदय जो होती है ना वो चार कक्षीय होती है, ये भी याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन होते हैं। तो इसका राइट आंसर तो ऑप्शन डी होने वाला है। निम्न में से कौन सा रोग संक्रमण रोग नहीं है? देखते हैं दोस्तों संक्रमण रोग कौन सा नहीं है। देखिए टाइफाइड, मलेरिया, डिप्थीरिया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी कैंसर। ये संक्रमण रोग नहीं होता है ना।
चलिए, लाइसोसोम आत्महत्या का थैली है क्योंकि उसमें क्या होता है? तो दोस्तों उसमें होते हैं जल अपघटक एंजाइम, है ना, जल अपघटक एंजाइम होते हैं एक्चुअली में उसमें। और ये क्या होता है एक्चुअली में? तो लाइसोसोम को तो हत्या की थैली कहते हैं क्योंकि उसमें जल घटक एंजाइम होते हैं। और लाइसोसोम सिर्फ जंतु कोशिका में पाया जाता है, याद रखिएगा। किसमें? ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, लाइसोसोम जंतु में और पेड़ पौधे में दोनों में पाया जाता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, लाइसोसोम जो है वो केवल जंतु में पाया जाता है ना, जंतु के कोशिका में पाया जाता है। और लाइसोसोम की खोज उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी, किसके द्वारा दोस्तों? तो डूबे के द्वारा, याद रखिएगा ना, डूबे के द्वारा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, डूबे के द्वारा की गई थी, है ना, उन्नीस सौ अंठावन में दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान क्या है? कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान क्या है दोस्तों? तो वो है आपका राइजोसोम, है ना दोस्तों। क्या होगा? राइजोसोम इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए, एक्चुअली प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है राइजोसोम। चलिए, और ये जो राइजोसोम होते हैं वो आरएनए और प्रोटीन के ही बने होते हैं एक्चुअली में, है ना, याद रखिएगा। और इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो दोस्तों ये किस पे आधारित है? तो ये आपका हो जाएगा लैंगिक जनन, है ना, इसका राइट आंसर हो जाएगा लैंगिक जनन, बी पे आधारित है दोस्तों। इससे पहले भी दो क्वेश्चन छूट चुके हैं, मैं देख लेता हूँ ये क्वेश्चन एक्चुअली। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है दोस्तों? तो माइटोकॉन्ड्रिया किसमें नहीं पाया जाता है? तो वो हो जाएगा लाल रक्त कोशिका। लाल रक्त कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है दोस्तों, है ना। इसके अलावा आप देख लेंगे यकृत कोशिका, मांसपेशी कोशिका और श्वेत रक्त कोशिका, इन तीनों में आपको माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। देखिए इसमें कुछ और भी चीज़ें रहेंगी जिसमें आपका आरबीसी हो जाता है। तो आरबीसी का निर्माण एक्चुअली बोन मैरो में होता है, आपको पता ही है। और इसका जीवन काल जो होता है दोस्तों 20 से 120 दिन का होता है ना। आरबीसी 120 दिन बाद ये किसी काम का नहीं होता है ना, तो ये भी याद रखिएगा दोस्तों, इसका जीवन काल भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। चलिए ये थोड़ा मैं रब कर देता हूँ। डाउन सिंड्रोम से ग्रसित व्यक्तियों में निम्न में से कौन सा रोग सर्वाधिक होता है? डाउन सिंड्रोम, तो दोस्तों अल्जाइमर जो होता है ना दोस्तों, ये डाउन सिंड्रोम के केस में ही होता है ना। चलिए, निम्नलिखित में से किस मस्तिष्क किसे मस्तिष्क का सहायक असिस्टेंस ऑफ ब्रेन कहा जाता है दोस्तों? तो मेरुरज्जु को कहा जाता है दोस्तों, मेरुरज्जु मस्तिष्क का सहायक होता है एक्चुअली में ये, है ना। चलिए, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन कहाँ पर होता है दोस्तों? तो छोटी आंत में होता है ना, लार्ज इंटेस्टाइन में होता है दोस्तों।
सॉरी मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, मैं लार्ज इंटेस्टाइन बोल रहा हूँ। चलिए, अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की सामान्य विशेषता होती है, क्या होती है दोस्तों? प्रति व्यक्ति निम्न आय, पूंजी निर्माण की निम्न दर, जनसंख्या दबाव। तो दोस्तों ये तीनों ही की तीनों ही होती है दोस्तों, है ना, इसका कहीं ना कहीं। और इसके अलावा पूंजी निर्माण की निम्न दर तो है ही, प्रति व्यक्ति निम्न आय, प्राथमिक उत्पादन की प्रधानता भी होती है इसके अलावा, ना, याद रखिएगा। तो इसका तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जानी है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्पादन के कारक नहीं माने जाते हैं? उत्पादन के कारक नहीं माने जाते हैं दोस्तों, तो वो होता है लाभ, है ना। इसके अलावा बाकी सभी के सभी उत्पादन के कारक माने जाते हैं दोस्तों। चलिए, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी दोस्तों? देखिए ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, आजकल योजना का डेट से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखते हुए चलना होगा दोस्तों। ये 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों, है ना। इसमें क्या था, इस योजना में आपका 18 से 50 वर्ष की आयु के लोगों को शामिल किया गया था और प्रत्येक बैंक खाता धारकों को 350 रुपया प्रीमियम पर अढ़ाई लाख रुपये तक का जीवन बीमा उपलब्ध कराई जाती है ना, याद रखिएगा। इसके स्कीम के बारे में भी क्वेश्चन हो सकते हैं, तो ये भी याद रखना है। निम्नलिखित में से किस समिति का संबंध गरीब मापन से नहीं है? गरीब मापन से किस समिति का संबंध नहीं है दोस्तों? तो देख लेते हैं। पीजे नायक, पीजे नायक एक्चुअली क्या था दोस्तों, इनका संबंध आरबीआई से था, है ना, इनका संबंध आरबीआई से था दोस्तों, है ना। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। पीजे नायक समिति का संबंध आरबीआई से था। इसका गठन सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के गवर्नेंस ढांचे के सुधार के उपाय सुझाने के लिए किया गया था, है ना, याद रखिएगा। मई 2022 में क्वाड शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया दोस्तों। कहाँ पे किया गया एक्चुअली में? तो मई 2022 में जो क्वाड का शिखर सम्मेलन हुआ वो जापान के टोक्यो में किया गया दोस्तों। इसमें भारत का नेतृत्व मोदी जी ने किया था। और क्वाड का पहला शिखर सम्मेलन 2021 में यूएसए में किया गया था दोस्तों। क्वाड में टोटल कितने देश हैं दोस्तों? तो चार देश हैं। देखिए ऐसे ये जो ऐसा ऐसा जो है ना संस्था, क्वाड हो गया, फिर आपका बिम्स्टेक हो गया, ऐसे ऐसे बहुत सारे हैं ऑर्गेनाइजेशन जिसके एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही हैं, तो आपको इसको अच्छे से देख लेना होगा, है ना। एशियन हो गया, अभी अभी नया एक यूएसए ने भी फॉर्म किया, वो भी हो जाता है। तो ऐसे रहेंगे जिससे आपको क्वेश्चन बन सकते हैं। क्वाड का फुल फॉर्म ही पूछ देगा, है ना। क्वाड में कौन कौन से देश ये भी पूछ सकता है। तो इसमें टोटल चार देश हैं दोस्तों, है ना, जिसमें भारत, यूएसए, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, इंडिया, यूएसए, जापान, आप याद रख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ऑस्ट्रेलिया है दोस्तों, है ना। आप अगर इसको मैप वाइज देखो तो ये आपको क्लियरली हो जाएगा, है ना। मैप वाइज देखोगे तो कि क्वाड क्वाड्रिलेटरल टाइप का कुछ बन रहा है ना, तो ऐसा समथिंग। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों, क्वाड के चार कंट्रीज हैं। चलिए, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। विश्व वायु शक्ति सूचकांक 2022 में भारतीय वायुसेना कौन से स्थान पर रही दोस्तों? तो ये भारतीय वायुसेना जो रही वो तीसरे स्थान पर रही दोस्तों। अगर भारतीय वायुसेना तीसरे स्थान पर रही तो पहले और दूसरे स्थान पर कौन रहा दोस्तों? तो पहले स्थान पे आपका अमेरिका हो जाता है, पहले स्थान पे अमेरिका, और दूसरे स्थान पे रसिया हो जाता है दोस्तों, है ना, दूसरे स्थान पे रसिया हो जाता है दोस्तों, याद रखिएगा ना। और तीसरे स्थान पे अपना देश भारत का। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2023 के किस रूप में मनाने के निर्णय लिया है दोस्तों? तो किस रूप में मनाने के निर्णय लिया है 2023 को? मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है दोस्तों, है ना। और ये एक्चुअली भारत द्वारा लाए गए प्रस्ताव को ही उसने माना है ना, भारत द्वारा ही ये प्रस्ताव किया गया था, पारित किया गया था ना, जिसको अंतर्राष्ट्रीय ईयर्स ऑफ मिलेट्स बोल के घोषित किया गया ना 2023 को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा दोस्तों। द्विपक्षीय व्यापार एवं कनेक्टिविटी के विस्तार के लिए भारत और बांग्लादेश के बीच रे मैत्री पुल किस नदी पर बना गया है दोस्तों? किस नदी पर बना है? तो ये फेनी नदी पर बना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, है ना। और इसकी टोटल लंबाई कितनी है दोस्तों? 1.9 किलोमीटर है दोस्तों। और ये त्रिपुरा से बांग्लादेश के रामगढ़ को जोड़ता है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। चलिए, किस देश की सरकार ने देश के प्रत्येक दंपति को तीन बच्चों को जन्म देने की अनुमति दी है? किस देश के दोस्तों? तो ये अभी हो गया है चाइना में दोस्तों, क्योंकि चाइना में उसने क्या किया था, पॉपुलेशन कंट्रोल एक लाया था और उस पर क्या हुआ था कि पॉपुलेशन दो से ज़्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए थे, जिसके वजह से अभी क्या हो गया कि उसके देश में युवाओं की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, बूढ़े लोग बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, जिसके वजह से देश ने फिर एक कानून लाया और उसमें उसने दो बच्चे हर एक मतलब फैमिली पे होना चाहिए, है ना, एक्चुअली हर एक पेरेंट्स को। तो दो तीन बच्चे, तीन बच्चे एक्चुअली यहाँ पे की गई है ना। तो ऐसे चीज़ें रही हैं, तो आप इसको याद रखेंगे, है ना, चीन के द्वारा किया गया है। अगर मैं बात करूं कि चीन में 60 वर्ष से ऊपर के व्यक्तियों की संख्या अगर बात की जाए ना दोस्तों, तो यहाँ पे 26.6 करोड़ है। कितना है? 26.6 करोड़ 60 वर्ष से ऊपर के आदमी है यहाँ पे, है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और 2011 की जनसंख्या के अनुसार वहाँ पे 1.41 अरब जनसंख्या थी, है ना, जो कि चीन की सातवीं जनगणना थी दोस्तों वो, है ना। चलिए, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत निम्न में से कब की गई? आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत देख सकते हैं आपको प्रश्न यहाँ पे, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत निम्न में से कब की गई दोस्तों? तो ये 27 सितंबर 2021 को की गई थी प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा, है ना, इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों। इसके तहत लोगों को डिजिटल हेल्थ आईडी कार्ड प्रदान किया जाएगा और इस कार्ड से संबंधित व्यक्ति को स्वास्थ्य संबंधित सभी रिकॉर्ड इसमें रखे जाएंगे, है ना। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। इससे रिलेटेड भी जो पॉइंट बनेंगे मैं डिस्कस करते चल रहा हूँ, जिससे आपके एग्जाम में कोई एंगल से क्वेश्चन ना छूटे, है ना। चलिए, conspiracy to kill Rajiv Gandhi नामक पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? तो ये के रघुथमन है, के रघुथमन, याद रखिएगा दोस्तों, के रघुथमन। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं संजय बारू की अगर कोई पुस्तक है तो दोस्तों वो है accidental prime minister, the accidental prime minister, Sanjay Baru की the accidental prime minister. Sameer Soni की कौन सी पुस्तक है दोस्तों? माई एक्सपेरिमेंट विथ साइलेंस। जी हाँ दोस्तों, my experiment with silence, confuse नहीं होना, my experiment with silence Sameer Soni की है और my experiment with truth Mahatma Gandhi की है, है ना। अगर वही शशि थरूर की बात कर ली जाए दोस्तों तो इनकी एक बुक है the battle of belonging, the battle of belonging, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए, पुस्तक के भी नाम पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, याद रखनी है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक देश के पश्चिमी तट पर मई 2021 में आए साल का पहला चक्रवाती तूफान तौकाते का नामकरण किस देश ने किया था दोस्तों? किस देश ने किया था? तो ये एक्चुअली किसने किया था दोस्तों? म्यांमार ने किया था ना, याद रखिएगा, म्यांमार ने इसका नामकरण किया था। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ क्योंकि ऑप्शन में तो है ही नहीं, म्यांमार ने किया था दोस्तों ना, याद रखिएगा। शायद मेरी स्पेलिंग गलती हो बट सॉरी इसके लिए, म्यांमार ने एक्चुअली किया था ना, ये मई के मिड में आया था 2021 में। चलिए फिर मैं थोड़ा सा देख ले रहा हूँ। विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 निम्न में से किस व्यक्ति को दिया गया? विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 किसको दिया गया दोस्तों? तो ये आपका सिंथिया रोसेनजविंग को दिया गया है ना। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, इन्हीं को ये पुरस्कार दिया गया है। इनमें से गंगा नदी में उत्तर से आकर मिलने वाली नदी कौन है? उत्तर से आकर, देखिए दोस्तों उत्तर से पूछ रहा है तो उत्तर से तो बहुत सारी नदियां हैं जो गंगा में आकर मिलती हैं। अब हमें देखना है, देखते हैं दोस्तों। गंडक, फल्गु, फल्गु एक्चुअली नहीं मिलती है उत्तर से, ये दक्षिण से मिलती है, कट गया। बागमती कर्मनाशा हट गया। बूढ़ी गंडक रहेगा लेकिन सोन नहीं रहेगा, कट गया। कोसी बूढ़ी गंडक, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों। कोसी और बूढ़ी गंडक दोनों उधर से ही आती है ना, उत्तर साइड से। चलिए, जिसमें कोसी को हम लोग शोक नदी के रूप में भी जानते हैं दोस्तों, है ना। चलिए, और इसका जो मतलब पाथ है ना, जो वे है ना, रास्ता बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा है दोस्तों, बहुत मतलब भारत में अगर सबसे ज़्यादा रास्ता बदलने वाली अगर कोई नदी है ना दोस्तों, तो वो है कोसी नदी, याद रखिएगा, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन जाता है। चलिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं दोस्तों? तो न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा जी को बनाया गया है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। और ये 2021 में ही बने थे दोस्तों, जून के महीने में। चलिए, उपन्यास दुर्गंस नंदिनी के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? कौन है दोस्तों? तो वह बंकिम चंद्र चटर्जी। बंकिम चंद्र चटर्जी इसके लेखक है दोस्तों, है ना। और इसके अलावा इनका प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ है, जिसमें राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का संकलन भी है दोस्तों, है ना। वंदे मातरम कौन नहीं जानता, आनंद मठ। चलिए, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्वराज पार्टी का गठन निम्न में से किस आंदोलन की असफलता के बाद हुआ था? स्वराज पार्टी का गठन के बारे में पूछ रहा है दोस्तों, तो ये किस आंदोलन की असफलता के बाद हुआ था? तो ये असहयोग आंदोलन 1922 उसी की असफलता के बाद हुआ था दोस्तों। इसका जो किया गया था दोस्तों, इसका वो मोतीलाल नेहरू और देशबंधु चितरंजन दास के द्वारा इसका गठन किया गया था दोस्तों 1923 में, है ना, याद रखिएगा 1923 में। चलिए, निम्नलिखित में से किसे चालकोलिखित लिथिक युग भी कहा जाता है? चालकोलिथिक युग किसे कहा जाता है दोस्तों? तो ये आपका हो जाता है ताम्रपाषाण युग, ताम्रपाषाण युग है ना, bronze medal, sorry bronze age. तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि इस काल में ही पत्थर और तांबे के औजार का प्रयोग किया जाता था, उसका पता चला इसमें, है ना, इसीलिए इसको चालकोलिथिक युग कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। मौर्य वंश के पश्चात किस वंश का राज स्थापित हुआ था दोस्तों? तो मौर्य वंश के बाद जो कि मौर्य वंश के राष्ट्र लास्ट जो सम्राट थे बृहद्रथ, उनकी हत्या करके शुंगा वंश, जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग, है ना, उसी ने अपना शासन बनाया था दोस्तों। शुंग वंश की स्थापना करी थी एक्चुअली में उसने। और ये जो था ना मौर्य सेना का एक सेनापति ही था एक्चुअली में, है ना। और ये लगभग 112 वर्षों तक शासन करते हैं। तो इसका तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाना है। चलिए, निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करके भेंट करने से इनकार कर दिया था? निजामुद्दीन औलिया ने किस सुल्तान से दोस्तों भेंट करने से इनकार कर दिया था? तो वो थे गयासुद्दीन, गयासुद्दीन तुगलक से, है ना दोस्तों। गयासुद्दीन तुगलक एक्चुअली कौन थे? तो तुगलक वंश के संस्थापक थे दोस्तों, और उनसे ही इन्होंने मिलने से अनुराग, मतलब जो उनका अनुरोध था उससे इनकार कर दिया था, है ना। चलिए, और गयासुद्दीन तुगलक के बारे में बात कर ली जाए तो गयासुद्दीन तुगलक 29 बार 29 टाइम्स, याद रखिएगा दोस्तों 29 टाइम्स मंगोल आक्रमण को विफल किया था, है ना। नहर का निर्माण करने वाले गयासुद्दीन तुगलक ही थे, प्रथम सुल्तान थे नहर का निर्माण करने वाले। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी, याद रखिएगा। मंगोल उस समय बहुत मतलब ज़्यादा एरिया कवर कर रहा था, मंगोल मंगोल जो थे, चाइना के ऊपर वाला जो ये हिस्सा होता है वो वाला, है ना, याद रखिएगा। चलिए, जयप्रकाश नारायण निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित थे? जयप्रकाश नारायण दोस्तों, इनसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो ये दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है, है ना। ऑप्शन में अगर भारत छोड़ो आंदोलन नहीं होता ना दोस्तों तो ऐसे क्वेश्चन मैक्सिमम पूछे जाते हैं किससे संबंधित है, और जब भारत छोड़ो आंदोलन ऑप्शन में रहेगा ही नहीं तो ऑप्शन ई पे सीधा जाना है दोस्तों, याद रखना है ना। चलिए, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? कहाँ पे आयोजित की गई थी दोस्तों? तो ये पाटलिपुत्रा में आयोजित की गई थी और ये बौद्ध की तीसरी संगति थी दोस्तों, है ना, तीसरी थी। और इसमें इसके जो संगीति के अध्यक्ष थे दोस्तों वो कौन थे? मोंगलीपुत्र तिष्य थे दोस्तों, है ना, मोंगलीपुत्र तिष्य थे। मैं उनका नाम लिख दे रहा हूँ क्योंकि शायद मेरे बोलने से आपको क्लियर नहीं हुआ होगा। मोंगलीपुत्र, है ना, याद रखिएगा दोस्तों, मोंगलीपुत्र तिष्य थे, है ना, देख लीजिए दोस्तों यही थे, तो याद रखनी है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। गौतम बुद्ध एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ? गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के शासनकाल में प्राप्त हुआ था? तो ये दोस्तों कनिष्क के शासनकाल में प्राप्त हुआ था दोस्तों, है ना, याद रखिएगा, कनिष्क के शासनकाल में ही प्राप्त हुआ था दोस्तों। और इन्हीं के शासनकाल में बौद्ध जो चौथी संगति हुई थी इन्हीं के शासनकाल में हुई थी दोस्तों, है ना, कश्मीर में हुई थी, कश्मीर के कुंडलग्राम में हुई थी दोस्तों, है ना। चलिए, तो ये भी याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पीत आतंक से किस देश को संबंधित किया जाता है, संबोधित किया जाता है एक्चुअली में पीत आतंक से? तो दोस्तों ये पीत आतंक से जापान को, है ना, जापान को किया जाता है दोस्तों। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से किसने सिविल सेवा परीक्षा में प्रवेश की अधिकतम आयु की सीमा 21 से घटाकर 19 वर्ष कर दी थी? पहले सिविल सेवा परीक्षा देने की जो मिनिमम एज थी वो 21 वर्ष हुआ करती थी दोस्तों, है ना।
लेकिन उसी को इस किस वाइसराय ने 19 वर्ष कर दिया था दोस्तों? तो वो थे लॉर्ड लिटन। याद रखिएगा दोस्तों, लॉर्ड लिटन। संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो, डोगरी, मैथिली तथा संथाली भाषाओं का समावेशन कब किया गया दोस्तों? तो ये 2003 में किया गया दोस्तों, याद रखिएगा 2003 में संविधान की आठवीं अनुसूची में इन सभी भाषाओं का समावेशन उन्नीसवीं संविधान संशोधन अधिनियम 2003 में किया गया दोस्तों। चलिए, सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था होगी, संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है दोस्तों? तो अनुच्छेद 214 में वर्णित है, संविधान के अनुच्छेद 214 में वर्णित है दोस्तों। चलिए, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का स्थापन स्थापन कब किया गया? तो दोस्तों कब किया गया ये? तो मई उन्नीस सौ उनचास में किया गया था दोस्तों, याद रखिएगा, मई उन्नीस सौ उनचास में किया गया। संविधान सभा द्वारा मई उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का स्थापन किया गया दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। अगर फिर मैं बात करूँ आपकी, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में गवर्नर जनरल ने पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा की स्थापना की गई की घोषणा करी थी, है ना, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में, याद रखिएगा दोस्तों। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी दोस्तों? तो संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कुल पंद्रह थी, जबकि अनुसूचित जातियों के सदस्यों की संख्या तैंतीस थी दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और तैंतीस मैंने कही अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या, है ना, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। भारतीय संविधान के किस भाग में संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है? संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है दोस्तों। तो भारतीय संविधान के भाग आठ में अनुच्छेद दो सौ थर्टी नाइन, दो सौ बेरालीस संघ राज्य क्षेत्र का वर्णित किया गया है दोस्तों। और भाग सात में पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य अनुच्छेद दो सौ अड़तीस निरसित, याद रखिएगा दोस्तों। और भाग नौ में क्या है, पंचायतें हैं, है ना, अनुच्छेद दो सौ तिरालीस क से अण तक, याद रखिएगा दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। चलिए, भारतीय संविधान की उद्देशिका में वर्णित न्याय निम्नलिखित में से कि कौन नहीं है? न्याय कौन नहीं है दोस्तों? तो ये धार्मिक न्याय नहीं है दोस्तों, है ना, ये अनुच्छेद में नहीं है दोस्तों। ये एक्चुअली बात करता है हमारा जो संविधान है वो तीन न्याय, तीन प्रकार के न्याय पे बात करता है दोस्तों, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय, है ना। धार्मिक न्याय कहीं से भी इसका उल्लेख नहीं है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न है, राष्ट्र राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? राज्य पुनर्गठन के आयोग के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो राज्य पुनर्गठन का आयोग एक्चुअली इस आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था दोस्तों। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन में।
उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था दोस्तों, और इसके अध्यक्ष फजल अली थे दोस्तों। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, फजल अली। और इस आयोग के अन्य सदस्यों की बात की जाए तो प्रोफेसर हृदयनाथ कंजूरी थे दोस्तों, है ना। और इसके अलावा के एम पनीकर भी थे दोस्तों, है ना। हृदयनाथ कंजूरी और के एम पनीकर ये दोनों भी इसके सदस्य थे, लेकिन इसके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो फजल अली थे, याद रखिएगा दोस्तों, फजल अली, है ना। और इसकी गठ इसका गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तीन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु उसकी पदावधि के दौरान हो गई थी, सही है दोस्तों। मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री बने, बिल्कुल सही है दोस्तों, इंदिरा गांधी के बाद यही बने थे। कैबिनेट मंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल जगजीवन राम का रहा, बिल्कुल सही है दोस्तों। मंत्रिमंडल सचिवालय का प्रशासनिक प्रधान प्रमुख प्रधानमंत्री होता है, प्रशासनिक प्रमुख प्रधानमंत्री नहीं दोस्तों, बल्कि कैबिनेट सचिव होता है, है ना। कौन होता है? कैबिनेट सचिव होते हैं दोस्तों, है ना। ये एक्चुअली तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए, वायु के क्षैतिज संचलन के से ताप का स्थानांतरण क्या कहलाता है? वायु के क्षैतिज संचलन के से ताप का स्थानांतरण क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है दोस्तों? अभिवहन कहलाता है ना। वायु के क्षैतिज संचलन अभिवहन कहलाता है, है ना। जबकि पृथ्वी के संपर्क में आने वाले वायुमंडल की परत का जो गर्म होने, वायुमंडल जो पृथ्वी की परत का गर्म होना चालन कहलाता है दोस्तों, है ना। वायुमंडल जो पृथ्वी के परत पे गर्म होती है उसको चालन कहते हैं ना। और वायुमंडल के लंबवत तापन की प्रक्रिया संवहन कहलाती है दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। तो तीनों ही के तीनों डिफिनेशन आपको यहाँ क्लियर हो गए होंगे। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पार्थिव विकिरण से संबंध में सही है? तो देखते हैं दोस्तों, सूर्य द्वारा लघु तरंग पृथ्वी के सतह को गर्म करना। नेक्स्ट, पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित दीर्घ तरंग ऊर्जा से वायुमंडल को नीचे से गर्म करना। तो दोस्तों ये बिल्कुल भी सही है। पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित दीर्घ तरंग वायु ऊर्जा से वायुमंडल को नीचे से गर्म करता है, क्योंकि नीचे से जैसे ही हीट ऊपर के साइड होती है ना, एमिट होती है ना, तो क्या करती है, वायुमंडल को गर्म कर देती है दोस्तों, है ना। अगर यहाँ पे अगर कोई चीज़ें ना हो जो इसको रोके तो क्या होगा, ये सीधा ऊपर की तरफ चली जाएंगी, नहीं तो ये इधर के साइड ही रहकर ये पूरा इसको गर्म कर देगी वायुमंडल को दोस्तों, है ना। चलिए, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित प्रकार के बादलों में आकाश में सबसे ऊंचा बादल कौन सा होता है दोस्तों? तो ये पचाफ मेघ होता है, पच्छाप मेघ, है ना।
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। पंजाब में सबसे अधिक ऊंचाई पर रहने वाले बादल होते हैं दोस्तों, जिनका निर्माण लगभग 8000 से 12000 मीटर की ऊंचाई पर होता है, है ना। ये पतले और बिखरे हुए बादल होते हैं दोस्तों। ये पंख के समान प्रतीत होते हैं, जो सफ़ेद रंग के ही होते हैं, है ना। आप देखते होंगे कि पहले एक काला बादल, फिर उसके ऊपर एक नीला टाइप, फिर उसके ऊपर कभी-कभी दिखता होगा आपको, जब वो सारे बादल इधर उधर होते होंगे, मूव करते होंगे, तो आपको प्रतीत होता होगा ऐसा कि ऊपर सफ़ेद कलर का बादल दिख रहा है। तो वो सबसे हाइट पे होते हैं दोस्तों। इनकी हाइट होती है 8000 से 12000 मीटर तक की, है ना। चलिए, अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? तो सवाना नाम से जाना जाता है। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भूकंपीय तीव्रता को किससे मापा जाता है दोस्तों? तो ये रिएक्टर स्केल से मापा जाता है, एज we know. चलिए, महाद्वीपों तथा महासागरों के वितरण से संबंधित महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किस वैज्ञानिक के द्वारा प्रतिपादित किया गया है दोस्तों? तो ये अल्फ्रेड वैगनर के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जो कि जर्मन थे दोस्तों, है ना। 1912 में इन्होंने ये सिद्धांत का विस्थापन किया था दोस्तों, है ना, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज सामान्यतः आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों में पाए जाते हैं और इसका उपयोग विद्युत उपकरण बनाने में किया जाता है? तो दोस्तों वो कौन सा हो जाएगा? माइका। माइका एक्चुअली इसमें क्या होता है दोस्तों? पोटेशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, लोहा, सिलिका, ये सभी इसमें होती है ना। और पृथ्वी की प्रॉपर्टी में इसका 4% हिस्सा होता है दोस्तों, अंश होता है एक्चुअली में, है ना। और आपको पता ही है आग्नेय और स्थानांतरित शैलों में पाए जाते हैं और इसका उपयोग तो विद्युत उपकरणों को बनाने में किया ही जाता है माइका का। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मृदा को रेगुर कहते हैं? किसको कहते हैं दोस्तों? तो ये काली मिट्टी है, ब्लैक सॉइल है दोस्तों, इसको रेगुर कहा जाता है दोस्तों, है ना। और ये आपको वेस्ट जोन जो है भारत का, इधर अधिक पाया जाता है दोस्तों, है ना। और ये कपास की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त होता है दोस्तों, है ना। चलिए, चलवासी पशुचरण पद्धति भारत के किन राज्यों में प्रचलित है दोस्तों? तो ये राजस्थान में प्रचलित है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। चलिए, अल्कोहलिक खमीरन फर्मेंटेशन का आखिरी उत्पाद प्रोडक्ट क्या है? फर्मेंटेशन का आखिरी प्रोडक्ट क्या होता है दोस्तों? तो इथाइल अल्कोहल होता है एक्चुअली में, ethyl alcohol. Right answer option A हो जाएगा, जो सब बहुत ही ज्वलनशील होता है दोस्तों, है ना। और इसको शराब में भी <laughs> इस्तेमाल किया जाता है एक्चुअली, है ना। और ये जौ में पाया जाता है दोस्तों, जौ आपने देखा ही होगा, बहुत सारी शराबें जौ से बनती हैं। चलिए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतलों में नहीं रखा जाता है क्योंकि यह अभिक्रिया करता है। कांच की जो सिलिका डाइऑक्साइड होती है ना, उसी से यह अभिक्रिया कर लेता है एक्चुअली, इसी वजह से। तो जिससे वो अभिक्रिया कर लेगा तो फिर रिएक्टिव हो जाएगा, फिर कुछ अलग प्रोडक्ट बन जाएंगे ना, इसीलिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहलाता है एक्चुअली वो, है ना, जो अगर अभिक्रिया कर लेगा तो जले बिले। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों।
क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक रूपांतरण क्या होता है, संरूपण क्या होता है एक्चुअली में? तो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण क्या होता है दोस्तों? देखिए क्लोरीन का परमाणु संख्या सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, सत्रह होता है दोस्तों। अब देखिए इसको बांटिए, पहले फेज में कितना होता है दोस्तों? दो, दूसरे अष्टक में आठ होता है मैक्सिमम। उसके बाद अब देखिए दो आठ दस हो गया तो बचा सात ही ना, तो नेक्स्ट वाला में सात हो जाएगा, बस सीधी सी बात है दोस्तों, है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करे किया जाता है दोस्तों? तो देखिए टरबाइन एक्चुअली क्या होता है, एक मोटर टाइप का बहुत बड़ा मोटर होता है। मान लीजिए एक मोटर टाइप को अगर मैं बोलूँ, क्योंकि उस पर एक्चुअली होता क्या है, कुछ ऐसे ऐसे टाइप के टरबाइन होते हैं दोस्तों, है ना, है ना। अब इसमें ब्लेड लगे होते हैं बहुत ज़्यादा। अब इस पर क्या होगा कि कोई वाटर फ्लो आएगा, इस पर वाटर आएगा और इसको फ्लो मारेगा, तो ये हाई प्रेशर से वाटर एक्चुअली कौन सा होता है पता है, वाटर का जो वेपर वाला होता है ना पार्ट, वो इस पे आकर टकराया जाता है, उसको यहाँ पे फ्लो मारा जाता है, जिसकी वजह से ये क्या करता है, रोटेट करता है दोस्तों, है ना, ये ऐसे रोटेट करता है। अब ये रोटेट करेगा तो यहाँ से एक्चुअली क्या लगा होता है दोस्तों, यहाँ से मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से एक्चुअली इस पर शाफ्ट लगा होता है, एक शाफ्ट। अब ये रोटेट करेगा तो इस शाफ्ट से भी कनेक्ट होता है एक जनरेटर, यहाँ पे एक जनरेटर अटैच होता है ना दोस्तों, जनरेटर। अब ये जनरेटर से क्या होगा, बिजली उत्पादन होगा दोस्तों। समझ में आ गई है ना, तो एकदम क्लियर है दोस्तों। चलिए, तो ये एक्चुअली मैकेनिकल एनर्जी, क्योंकि वो नाचेगा ना, वो तो रोटेट करेगा ना, शाफ्ट क्या करेगा, रोटेट करेगा ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण के लिए सबसे महत्वपूर्ण गैस कौन सी होती है दोस्तों? तो वो सी ओ टू होती है। उसके हम लोग जो रासायनिक अभिक्रिया है उसको भी देख लेते हैं दोस्तों। देखिए क्या होता है, वो सन से लेती है, हवा से सी ओ टू लेती है ना, six C O two plus जल लेती है नीचे से बारह एच टू ओ, है ना। और उसके बाद ये बदले में क्या देती है, तो बदले में हम लोग को फूड देती है। बदले में क्या देती है दोस्तों, फूड देती है, C six H twelve O six, है ना, ये ग्लूकोज हो गया जो कि मिलता है। और फिर उसके बाद six H two O respiration और प्लस ऑक्सीजन भी तो देती है दोस्तों, तो सिक्स ओ टू हो जाएगा ऑक्सीजन अपना। तो हमें उससे क्या प्राप्त होता है दोस्तों, एक तो खाना हमें प्राप्त होता है पौधे से, और दूसरा ये जो एच टू ओ जो होता है दोस्तों, ये एक्चुअली में ये इवेपोरेट कर जाता है और अपने को ऑक्सीजन मिलता है। तो दो चीज़ें अपने को मिलती है दोस्तों, एक खाना और दूसरा ऑक्सीजन। और ये क्या क्या लेता है बदले में, तो सी ओ टू लेता है दोस्तों, जो कि हम लोग भी सी ओ टू छोड़ते हैं तो पौधे ही उसको अवशोषित करते हैं दोस्तों। और दूसरा पानी जो कि रूट के माध्यम से लेता है, है ना। तो दो चीज़ें लेता है, दो चीज़ें छोड़ता है, तीन चीज़ें एक्चुअली। चलिए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? तो रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है दोस्तों? तो वो है आपका H two S O four, है ना, रसायन उद्योग में इसी को माना जाता है रासायनिक, मूल रासायनिक, है ना। और इसे सल्फ्यूरिक अम्ल भी कहा जाता है दोस्तों। H two S O four को सल्फ्यूरिक अम्ल कहा जाता है दोस्तों, जिसका प्रयोग पेट्रोलियम के शोधन में कई प्रकार के विस्फोटक बनाने में, संचायक बैटरी भी किया जाता है दोस्तों, है ना, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए, किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है? तो कैसा होता है दोस्तों? तो ये ठोस विलय घोलने में असमर्थ होता है। एक्चुअली में ठोस विलय घोलने में असमर्थ होता है। किसी निश्चित ताप पर संतृप्त विलय और अधिक ठोस विलय घोल में असमर्थ होते हैं। किसी निश्चित ताप पर ऐसा, किसी निश्चित ताप पर बना ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की ओर अधिक मात्रा उस ताप पर धुल अधिक मात्रा उस ताप पर धुलाई जा सकती है, अतृप्त विलेय कहलाती है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वॉलीबॉल खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बहुत ही कॉमन प्रश्न है दोस्तों। वॉलीबॉल में टोटल नंबर ऑफ प्लेयर कितने होते हैं दोस्तों? तो छः प्लेयर होते हैं, है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा। इसके अलावा चार प्लेयर किसमें होते हैं दोस्तों? तो पोलो में चार प्लेयर होते हैं, चार प्लेयर पोलो में होते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। और पांच प्लेयर बास्केटबॉल में होते हैं, बास्केटबॉल में पांच प्लेयर होते हैं। मैंने जो कही वो बास्केटबॉल की कर दी एक्चुअली। फिर कबड्डी और नेटबॉल में सात प्लेयर होते हैं दोस्तों, कबड्डी और नेटबॉल में सात प्लेयर होते हैं ना, याद रखिएगा। चलिए तो ध्यान रखना है अच्छे से। अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया? अंग्रेजी साहित्य के लिए तो दोस्तों अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार जो दिया गया वो 2018 में दिया गया दोस्तों, है ना। ये एक्चुअली भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है भारत का, और आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भी भाषा के लिए पुरस्कार दिया जाता है। और 2018 में यह पुरस्कार अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार दिया गया। तीन साल पहले इसको ज्ञानपीठ पुरस्कार की भाषा के रूप में इसको शामिल किया गया था दोस्तों, और 2018 में आपको मिल भी गया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। गोदना किस राज्य की प्रमुख लोक कला है? लोक कला किसकी है दोस्तों गोदना? तो ये बिहार की प्रमुख लोक कला है दोस्तों। अगर देश की विभिन्न की बात की जाए तो जिसमें आपका यहाँ पे दिया हुआ है राजस्थान, राजस्थान का कौन सा है दोस्तों? तो मांडना और मेहंदी है दोस्तों, राजस्थान की मांडना और मेहंदी है। फिर आपका अगर हम लोग महाराष्ट्र की बात करें तो रंगोली हो जाता है दोस्तों। भारतीय थल सेना के दक्षिणी पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ है? दक्षिणी पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो ये जयपुर में पड़ता है।
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये आपका 24 दिसंबर को मनाया जाता है दोस्तों। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है दोस्तों। योकोहामा रणनीति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? योकोहामा रणनीति किससे संबंधित है दोस्तों? तो ये आपदा प्रबंधन से संबंधित है दोस्तों, याद रखिएगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जानी है। ये एक्चुअली उन्नीस सौ चौरानवे में जापान की योकोहामा नगर में आपदा प्रबंधन से संबंध में विश्व कॉन्फ्रेंस में विश्व में आने वाली विभिन्न आपदाओं से निपटने के लिए कुछ ठोस कदम उठाए गए थे। बाद में इसे ही योका, योकोहामा रणनीति और आर्थिक सुरक्षा, सुरक्षित संसार के लिए कार्य योजना कहा गया है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए, बर्फानी तूफान किस प्रकार की आपदा है? तो ये वायुमंडलीय आपदा है दोस्तों, याद रखिएगा। प्राकृतिक आपदाओं में से भी इनको तो चार वर्गों में बांटा गया है। प्राकृतिक आपदा को एक्चुअली में चार वर्गों में बांटा गया है दोस्तों, जिसमें वायुमंडलीय आपदा, भौमिक, जलीय और जैविक, है ना, आपको पता ही हो गया दोस्तों। चलिए, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। वे कौन सा विशेष प्रकार के भौतिक और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र है जिसे यूनेस्को के मानव और जीवमंडल प्रोग्राम के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है दोस्तों? तो ये हो जाएगा आपका जीवमंडल नियम आरक्षित क्षेत्र, है ना, जीवमंडल नियम आरक्षित क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। ये एक्चुअली विशेष प्रकार का भौमिक और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र है जिसको यूनेस्को और एम ए बी के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है दोस्तों, है ना। इसके अलावा थोड़ा और देख लेते हैं, एक दो क्वेश्चन बच गए हैं। पंचेत बांध किस नदी पर बनाया गया है दोस्तों? पंचेत बांध एक्चुअली में दामोदर नदी पर बनाया गया है, है ना, और ये झारखंड और पश्चिम बंगाल को बेनिफिट होता है इससे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। चलिए, चंद्रप्रभा अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है दोस्तों? चंद्रप्रभा, तो ये एक्चुअली में उत्तर प्रदेश में स्थित है दोस्तों, और इस अभ्यारण्य में मुख्य रूप से भालू, नीलगाय, तेंदुआ रहते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। इसके अलावा आप देख रहे होंगे यहाँ पे रीजनिंग के प्रश्न है जो कि हम लोग बहुत बार करा चुके हैं, तो आप इस प्लीज़ वीडियो को देख लेंगे अपने प्लेलिस्ट में जाकर, ये सारे के सारे क्वेश्चन करा दिए जा चुके हैं। अगर आपको प्रैक्टिस के क्वेश्चन चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के इन सारे क्वेश्चन को आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं दोस्तों, है ना। देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्रश्न होंगे, ये सारे के सारे प्रश्न आप कर सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप, है ना। ये सारे क्वेश्चन मैंने करा भी रखे हैं, तो आप उसे भी देख सकते हैं दोस्तों। चलिए, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नए हैं तो। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट भी किया करें, अपना रिव्यू हमें बताएं दोस्तों कि एक्चुअली आपको क्या ऐसा लग रहा है कि जो कमियां आपको दिख रही है वो आप हमें बताएंगे, तभी तो हम लोग उसको फुलफिल कर पाएंगे। एग्ज़ाम के पहले आप ये सारी चीज़ें कर लोगे ना तो मुझे लगता है आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी एग्ज़ाम हॉल में बैठ के, है ना। हम सारे टॉपिक डिस्कस करते हैं, उसके एस्पेक्ट में जो भी टॉपिक रिलेटेड होते हैं उसको भी हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।